मुझे लगते हैं आज तक आपको किसी भी यूट्यूबर ने यूट्यूब पर आपको इसे explain नहीं किया होगा और अगर आपको last तक वीडियो देखने के बाद लगे कि मैंने जो आपको tips and trick बताया ओ अच्छा नहीं था तो आप मेरे को last में comment में बता के जाना के सूरज भाई आपने जो tips and trick बताया था ओ अच्छा नहीं था सोफिच चलिए वीडियो को स्टार्ट करते है सोदा और इनिमो वस्टिंग टाइम लेट्स रोल दा इंट्रो उससे पहले मैं वीडियो को स्टार्ट करूँ आप सबसे मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाता हूँ अगर आपको ए वीडियो किसी भी जगा से थोड़ इसी भी पसंद आ जाये तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करके जाना सो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर अपने इस वीडियो के पहले वाले एपिसोड या पहले वाले पार्ट नहीं देखे हैं टॉप 10 लिंक डिस्क्रिप्शन पर प्रोवाइट कर दूँगा आप वहां से जा कि इस वीडियो के बाद उस एपिसोड को भी देख सकते हैं मैंने उस एपिसोड में है जो आपको डिफिनेटल पसंद आएगा हमारे लिस्ट पर फंस्ट रिक या फंस्ट जो हीडेन फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं ओक यह क्विक रिप्लाई का सो आब आप किसी भी टाक्स या काम को करते गरते सोशल मेडिया पर रिप्लाई कर सकते हो जैसे वाट्स के स्क्रीन आपको शो हो जाएगा आपको यहां पर बोल रहा है कौन से अपको आप इस्तमाल करते करते आप कुई क्रिप्लाई को यूज करना चाते हो जैसे मैं यूट्यूब पर वीडियो देखने के साथ साथ वाट्स एप पर चैट करना चाता हूँ तो मैं सिंप्ली यह पर सिलेट करूंगा यूट्यूब को उसके बाद आपका क्विक रिप्लाई एक्टिवेट हो जाएगा और अब अब जब यूट्यूब पर वीडियो देखूगी तेम टाइम पर अगर आपके वाट्स एप पर कोई भी मैसेज आता है तो आपको कुछ इस तरीके का फ्लॉ इसको आपको अट हैड एक्टिवेट करने के लिए set कर सकते हैं उसके लिए आपको simply जाना होगा themes पे बाद आपको यहाँ पर my page पे आना होगा and then click करना होगा wallpapers पर एंद उपर मैं आपको देखने को मिल जाएगा my live wallpapers करकी इस पर आपको tap करना होगा and then नीचे जो plus के button इस पर आपको tap करना होगा एंदर आपको gallery से कोई भी एक voted वाला video को choose कर लेना है जैसे मैं इसको select करूँगा select करने के साथ साथ यहाँ पर देख सकते हो मेरे ही यहाँ पर my live wallpapers की section पर यह video add हो चुका है उसके बाद आपको यहाँ पर next या fourth number पर जो feature देखने को मिल जाते है ओ है video height का so अब अपर में MIUI 11 के device पर बिना कोई भी third party app को install की आप अपने video को height कर सकते है उसके लिए आपको simply क्या करना होगा जाना होगा मी videos पर यहाँ पर कोई भी video को select करके tap and hold करके रखना होगा यहाँ पर आपको जो share के button दिख जाए है इस पर आपको tap करना होगा नीचे आपको देखने को मिल जाएगा height का button इस पर अब जब tap करोगे तो आपको यहाँ पर एक password select करने के बोलेगा जैसे मैं यहाँ पर कुछ भी एक password select कर लेता हूँ उसके बाद आपको यहाँ पर ok करना होगा यहाँ पर पूछा जाएगा आप इस video को height करना चाहते हूँ की नहीं तो आपको यहाँ पर ok कर देना होगा एंदन आपका जो वीडियो है वो हाइट हो जाएगा इड़ गाईज उस पर्टिकूलर वीडियो को unhight करने के लिए आपको सिंप्ली यहाँ पर क्लिक करना होगा folders पर एंदन चाना होगा hidden items पर एंदन आपको यहाँ पर password को देना होगा एंदन आपने जो वीडियो हाइट किया था वह आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा सिंप्ली आपको इससे सिलेट करना होगा एंदन यहाँ पर सिंप्ली कर देना होगा बस आपका जो वीडियो है वो unhight हो जाएगा हे ना भाई लो काफी कमाल का यह feature अगला यह फिप नंबर पे जो आपको hidden feature देखने को मिल जाता है ओक यह Ambient Display का feature उसको आपको एक्टिवेट यह on करने के लिए आपको सिंप्ली जाना होगा settings पर and about device उसके बाद आपको यहाँ पर five time क्लिक करना होगा MIUI version पर क्लिक करने के साथ आपका जो develop option है ओ अभी on हो जाएगा उसको सिंप्ली आपको एक्सेस करने के लिए आपको यहाँ पर scroll करके नीचे आना होगा and then जाना होगा additional settings यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिल जाएगा develop option develop option में आने के बाद आपको यहाँ पर पूरे scroll करके नीचे आना होगा and then आपको यहाँ पर एक option देखने को मिल जाएगा turn on MIUI optimization करके so यह भी on रहेगा उसको simply आपको off कर देना होगा उसके बाद आप जब यहाँ पर settings के main page पर back करोगे तो आपको यहाँ पर नया दो option देखने को मिल साएगा एक है multiple users और दूसरा होगा ambient display and lock screen उसके बाद मैं अगर यहाँ पर ambient display को on कर दूँ तो मेरे Redmi Note 5 Pro पर यह भी support नहीं कर रहा है या नहीं चल रहा है आगे जाके जब नया MIUI 11 का कोई update आएगा शायद से तब यह activate हो साएगा तब तक आप इस ambient display के feature को आप एक बार Xiaomi device पर try करना और comment करके ज़रूर बताना आपके device में चल रहा है कि नहीं उसके बाद आपको यहाँ पर जो 6 number पर hidden feature देखने को मिल जाता है ओक यह notes पे toolbox का तो अगर आप MI के notes app को use करते हो तो आपको यहाँ पर एक नया option देखने को मिल जाएगा टाक्स करके तो यहाँ पर अगर आप ड़ाते हो tax पे अगर आप क्लिक करोगे 3 dots पे उसके बाद अगर आप जाओगे settings पे तो आपको यहाँ पर एक नया option देखने को मिल जाएगा use task toolbox का option तो अगर आप इसे on कर देते हो तब आपको यहाँ पर एक बाद देखने को मिल जाएगा जिसे आप swipe करके आप अपने tax को पूरा control कर सकते हो या notes वगरा को edit या safe कर सकते हो जो कि मुझे काफी बढ़िया feature लगा उसके बाद आपको next या hidden feature जो कि मिल जाता है ओ है आपका system launcher में 3D touch का feature तो अगर आप यहाँ पर किसी भी app पे tap and hold करके रखोगे तो आपको यहाँ पर उसके काफी सारे option देखने को मिल जाएगा बिना कोई भी app को open किये उसको बोलता है 3D touch so MIUI 11 के update आने के बाद यहाँ पर 3D touch को भी add कर दिया गया है system launcher में जो कि मुझे काफी जादा बढ़िया लगा उसके बाद आपको यहाँ पर 8 number पे जो hidden feature देखने को मिल जाता है जो कि यह file manager पे सो अब यहाँ पर file manager को आप जब open करोगे तो आपको यहाँ पर एक नयाओ option देखने को मिल जाएगा docs करके सो अगर आप यहाँ पर docs पे click करोगे तो आपके office के जितने भी files है जैसे pdf, word, excel, powerpoint यह files उन सारे file को आप यहाँ पर read कर सकते हो बिना कोई भी third party app को download किये वगर जो कि MI file manager को और भी जादा bettering और और भी जादा intelligent बना देता है उसके बाद आपको यहाँ पर 9th number पे जो आपको hidden feature देखने को मिल जाते है ओकि यह आपका ev vault पे जो अगर आप यहाँ पर से जाओगे ev vault पे और यहाँ पर swipe down करोगे तो आपको यहाँ पर कुछ नए shortcut को add किया गया है जिसे use करके आप अपने ev vault यूज करने का user experience है उसे काफ़े जादा enhance कर सकते हो उसके बाद आपको यहाँ पर 10th या last number पे जो आपको hidden feature देखने को मिल जाता है ओकि यह notification shade changing का feature तो अगर आप जाते हो यहाँ पर से settings पे एंदन जाते हो यहाँ पर notification पे एंदन क्लिक करते हो notification shade पे आपको यहाँ पर दो तरीके का notification shade देखने को मिल जाएगा एक है MIUI और दूसरा है Android आप इन दोनों sheets को एक एक बार try करना और जो आपको सबसे जादा पसंद आए उसे आप save करके रख सकते हो बस गाइस इस वीडियो में इतना ही था I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आई है और आप मेरे को नीचे comment section में comment ज़रूर से करना